Hello everyone, I hope आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे हैं। AG GATE 22-23 का ये फिफ्थ सेशन है, वो भी मैं लाइव यूट्यूब पर लेकर आया हूँ। रिमेनिंग सेशन हम लोगों ने ट्रांस एजी लाइव प्लेटफॉर्म पर देखा था। तो हम लोग ट्रैक्शन थियरी और उससे रिलेटेड हमारा एक और टॉपिक है, उसी में आता है Mechanics of Tractor Chassis, जो फोर हमारा लास्ट लाइव सेशन था उसमें काफी उसके डिटेल से थियरी हम लोगों ने लर्न किया था विथ सम प्रॉब्लम्स। ये सेशन हमारा टोटली जो अभी हम लोगों ने लर्न किया है थियरी, अभी पार्शियल लर्न किया, कंप्लीट थियरी हमारी कवर नहीं हुई है, जैसे overturning, CG of tractor determination, ये सारे कॉन्सेप्ट अभी हमारे बचे हुए हैं। मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेशन, तो उसके भी प्रॉब्लम है। तो अभी जितना हम लोग लर्न किए हैं उस पर गेट का जो प्रॉब्लम है वो किस लेवल में हमारे लिए सॉल्व करने में इजी है उसको देखते हैं। तो मैं इस बार जो लेसन हम लोग पढ़ते हैं, थियरी पढ़ते हैं, तो उसमें हम लोग कहीं कहीं से प्रॉब्लम लेकर आते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं 2020 से स्टार्ट कर रहा हूँ और फिर हम लोग ओल्ड गेट के प्रीवियस ईयर पेपर्स है उसमें हमारा every year traction theory and mechanics of tractor chassis से जो प्रॉब्लम आया है उसको सॉल्व करेंगे, कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। ओके, सो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं हम लोग lecture 5, traction and mechanics of tractor chassis problems part 1। Part 1 है, जानते हैं ना ये कितना इंपॉर्टेंट है एवरी ईयर, तो इसे मिनिमम 2 मार्क्स मैक्सिमम 6-6 नंबर के भी क्वेश्चन आते हैं, तो ये समझ लीजिएगा। Friend, this is GATE 2020 2 marks problem. A two-wheel drive tractor with a total weight of 25 kilonewton has a wheelbase of 2.2 meter and its center of gravity lies 0.7 meter ahead of the center of the rear axle. एक लाइन में खत्म करो।
ट्रैक्टर की वेट कितनी है? 25 kilo newton. Wheel base diagram हमारा यहाँ दिया हुआ है, ऑलरेडी हम लोगों ने थियरी में भी लर्न किया है काफी डिटेल से। This is called wheel base. इस पर हम लोग ज्यादा फोकस नहीं करेंगे। हाँ, डायग्राम कैसे है, किस तरह है, ऑलरेडी जब पढ़ी लिया है, डेडिकेटेड हमारी थियरी की लाइव क्लासेस हुई है, तो फिर हम क्यों जो है ना इसको पढ़ने जाए। एल टू हमारा गिवन है, एल वन हमारा गिवन है, एल टू आपका two point two wheel base और कितना हमारा सी जी अहेड है रियर एक्सल सेंटर से 0.7 metre. L one. STD horizontal pull, pull क्या है आपका हॉरिजॉन्टल, अल्फा क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो दोस्तों मैंने अल्फा को जीरो रखा है। STD horizontal pull is applied at a drawbar hitch height of 0.5 metre. Height को हम लोग वाई एन सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, वाई एन हमारा 0.5 मीटर की बना है। On a concrete surface such that the weight on the front axle becomes 20% of static weight of the tractor. <clears throat> तो दोस्तों जो फ्रंट एक्सल पर वेट है 20% static weight of the tractor, और स्टैटिक वेट ट्रैक्टर का कितना है जब ट्रैक्टर रेस्ट में था, ओके 25 किलो न्यूटन। मोशन में आती है तो अगर ये इंक्लाइन होता तो वो भी वेट ऐड करता है, इसलिए ये वर्ड आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो 25 का 20% फ्रंट एक्सल पर हमारा आ रहा है, कितना हो जाएगा 5 kilo newton. And we know formula of reaction, soil reaction on front wheel RF, W L one plus, uh, W L one upon L two minus P S sine alpha plus P Y N cos alpha upon L two. ये फार्मूला हम लोग ने प्रूव करके लाया है और सिंपल है, इसका नहीं भी प्रूफ है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप जो है ना एबीडी से भी फिर डायग्राम से भी इस फार्मूला को लेकर आ सकते हैं कि हमारा जो फ्रंट व्हील है, इक्विवेलेंट व्हील लिया हूं मैं, दोनों व्हील को एक बना दिया, दोनों रियर के व्हील को एक बना दिया। फ्रेंड अल्फा हमारा जीरो है, ये टर्म जीरो हो जाएगा, ओके, केवल हमारा P Y N upon L two रहेगा। डब्ल्यू आपका गिवन है, एल वन गिवन है, एल टू गिवन है, यहां से आपका क्या निकल के आ जाएगा, पी निकल के आ जाएगा। पी यानी कि जो आपका ड्राफ्ट है और हॉरिजॉन्टल पुल है उसकी वैल्यू निकल के आ गई कितना, 13 kilo newton. Okay, the coefficient of net traction is, net traction coefficient आपसे पूछा जा रहा है, क्या चाहिए उसके लिए, कोएफिशिएंट ऑफ नेट ट्रैक्शन क्या होती है, ड्राफ्ट और पुल अपॉन Soil reaction on rear wheel, because this is rear wheel drive tractor. Two wheel drive tractor मतलब रियर व्हील ड्राइव ट्रैक्टर, क्योंकि जब टू व्हील होती है तो बेटर होता है कि हम पावर, इंजन पावर को रियर एक्सल को सप्लाई करें। तो friend coefficient of net traction क्या हो जाएगा, आपका नेट पुल कितना है और ट्रैक्शन डिवाइस पर जो हमारा रियर व्हील है उस पर सॉइल रिएक्शन कितना आ रहा है या उस पर वेट कितनी आ रही है। तो हमें क्या चाहिए, पुल तो हमारा कैलकुलेट हो गया, एच नेट, नेट पुल जो हमारा पी है वही तो है ये 13 किलो न्यूटन, ये तो कैलकुलेट हो गया। मुझे चाहिए आर आर, सॉइल रिएक्शन और वेट ऑन रियर एक्सल और व्हील, इक्विवेलेंट व्हील, <clears throat> एक व्हील नहीं इक्विवेलेंट व्हील। तो फ्रेंड यही तो रिलेशन है, आप ये यूज कर लो। या सेकंड क्या है, आप जो है ना वर्टिकल डायरेक्शन में फोर्स को बैलेंस कर दो, चाहे ट्रैक्टर स्टैटिक हो या डायनेमिक हो, ट्रैक्टर रेस्ट में हो या मोशन में हो, दोनों ही केस में ये रिलेशन वैलिड रहेगा, because there is no component of pull by an implement in this direction, because pull is acting horizontally parallel to the ground. इसलिए ये आपका जो है ना, चाहे स्टैटिक हो या डायनेमिक हो, वर्टिकल डायरेक्शन में फोर्स इक्विलिब्रियम इक्वेशन है R R plus R F is equal to W, वो से R R plus R F is equal to W. तो यहां से हमारा यहां क्या है, आर एफ कितना आया हुआ है, R F 5 kilo newton, W आपका कितना 25। तो यहां से भी आप आर आर निकाल सकते हैं। सॉइल रिएक्शन जितना होगा उतना उस पर वेट आएगा, ये 20 किलो न्यूटन। डन। और फ्रेंड यहां मैंने शो किया कि पुल ड्राफ्ट जो F minus T F R होता है वो आपका 13 किलो न्यूटन निकल ही चुका है। Coefficient of net traction H upon R R 0.65। जरा देखते हैं गेट का आंसर क्या है, 0.642 0.66। This is official answer of GATE, उसमें आपका फॉल कर रहा है, इसका मतलब सही लग रहा है। कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट लर्निंग जो है ना बहुत ज्यादा जरूरी है। रटाफिकेशन बकवास है, नुकसान पहुंचाएगा आपको, सावधान रहिए।
Friend, during operation a two wheel drive tractor with a total weight of, ये ऑलरेडी हम लोग ने कर रखा है। ट्वेंटी, अ, नाइनटीन का क्वेश्चन है टू मार्क्स का, जो ब्रिक्स, अ, ब्रिक्सेस इक्वेशन पर बेस्ड था। फर्स्ट टाइम गेट ने पूछा था। हमने जब ब्रिक्सेस इक्वेशन और विजमर लूथ इक्वेशन के थ्रू जो परफॉर्मेंस पैरामीटर की एनालिसिस कर रहे थे, तो उसी समय हम थियरी में ही इस प्रॉब्लम को कवर करा दिए हैं। यहाँ पर इसलिए इंक्लूड किया क्योंकि हम कुछ भी छोड़ने नहीं जा रहे हैं। 2020 से स्टार्ट करेंगे और 87 तक जाएँगे, सारे प्रॉब्लम को सॉल्व करूँगा मैं, छोड़ूँगा किसी को नहीं। इसीलिए ये सीक्वेंस हमारा मिसमैच ना हो, वन प्लेस पर आपको मिल जाएगा, इसके पीडीएफ आपके ट्रांस Easy के डैशबोर्ड पर मिल जाएँगे। ऑलरेडी मैंने इसको डिटेल से समझाया, आपके लेक्चर में पड़ा हुआ है। ये इसके इतने सॉल्यूशन थे। थर्ड क्वेश्चन है, ये भी 19 का ही है, तो कितने हो गए 19 में? 4 मार्क्स। देखिए, लेकिन फ्रेंड ये आपका ओवरटर्निंग का क्वेश्चन है। जो हमारा लाइव सेशन होगा थियरी का, उसमें जब हम लोग ट्रैक्टर के सीजी का कैलकुलेशन, मोमेंट ऑफ इनर्शिया का कैलकुलेशन एंड then overturning को अंडरस्टैंड करेंगे, तो उस प्रॉब्लम को वहाँ देखेंगे। मैं इसलिए इंक्लूड किया हूँ, सीक्वेंस ब्रेक नहीं होना चाहिए, कुछ भी नहीं छोड़ूँगा। अगेन 19 का 2 मार्क्स का प्रॉब्लम होश उड़ गए, 6 number. A two-wheel drive tractor while operating a plow at a forward speed of 5 kilometer per hour experiences a wheel slip of 15%. Two-wheel drive tractor, ये इंपॉर्टेंट है पॉइंट ध्यान में रखना। ओके, प्लाव को ऑपरेट कर रहा है, फॉरवर्ड ट्रेवल स्पीड आपका 5 किलोमीटर पर आवर दे दिया हुआ है। Experiences a wheel slip of 15% if the angular speed of the rear axle is 2.5 radian per second, the rolling radius of the tracks, uh, traction, uh, traction wheel in meter will be. Rolling radius आपसे पूछा जा रहा है। वेरी सिंपल फ्रेंड, करना कुछ नहीं है। This is forward travel speed of tractor, it means both rear and front wheel are actually moving with this travel speed. Concept क्या है भाई? ट्रैक्टर किसकी मदद से मूव करती है? Rear wheel and front wheel की मदद से। तो उनकी एक्चुअल जो ट्रांसलेशनल वेलोसिटी है जितनी होगी उतना ही ना ट्रैक्टर की होगी। अगर आप दौड़ रहे हैं तो इधर वाली बॉडी की जो स्पीड है वो उतना ही होगी ना जितना हमारा राइट एंड लेफ्ट जो है ना लेग का होगा। वही है उसका ट्रैक्टर का का लेग जो है उसके व्हील्स है, तो व्हील्स की भी स्पीड पता चल गया। बट हमारा ये टू व्हील ड्राइव ट्रैक्टर है, रियर व्हील पर ही हम बात करेंगे, because rear wheel is driving wheel and slip जो गिवन है वो स्लिप जो है ना रियर व्हील पर बेस्ड है। तो फ्रेंड हमारा ये पता चल गया कि एक्चुअल जो हमारा ट्रेवल स्पीड ट्रैक्टर की है वही रियर व्हील की होगी, वही फ्रंट व्हील की होगी, पर टू व्हील ड्राइव है इसलिए फ्रंट की तो बात ही नहीं करेंगे, वहाँ स्लिप वगैरह होगी, अगर नहीं गिवन आता तो जीरो ही मान लेते हैं, because unpowered wheel की स्लिप बहुत कम होती है, नेग्लेक्ट भी कर सकते हैं in the absence of data. अगर स्लिप दिया होगा तो जरूर देखना फोर व्हील ड्राइव ट्रैक्टर होगा वो, फ्रंट की भी अगर स्लिप दिया होगा तो प्रॉब्लम था, आप देखे होंगे लेक्चर वाले में। तो दोस्तों 5 kilometre per hour actual speed of rear और फ्रंट व्हील और सिंपली ट्रैक्टर, इसको मीटर पर सेकेंड में हमने कन्वर्ट कर दिया, फाइव अपॉन एटीन से जो है ना मल्टीप्लाई कर दिया, मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट हो गया, स्लिप गिवन है। ओके, रियर एक्सल की एंगुलर स्पीड गिवन है। अगर रियर व्हील की रोलिंग रेडियस मुझे पता चल जाए तो थ्योरेटिकल वेलोसिटी रियर व्हील की क्या होगी वो पता चल जाएगा, R omega, R into omega multiply कर दे two point four into R. Actual velocity पता ही है, थ्योरेटिकल वेलोसिटी आ गया, आर के टर्म में पुट करो, और स्लिप कितना इतना, यहाँ से आपको रोलिंग रेडियस रियर व्हील के निकल के आ जाएगी 0.68 है ऑप्शन में। A two wheel drive tractor with rear wheel rolling radius of 600 mm, ध्यान दीजिएगा, ये कभी कभी लोग क्या हो जाएगा आपको डायरेक्ट मीटर में पुट कर देंगे। जब मैं अभी इसको सॉल्व कर रहा था तो मेरे साथ हो गया था लोचा, 600 मैंने यूज कर लिया और आंसर आ गया इसमें 3 जीरो और बाद, तो ध्यान रहना चाहिए आपको, मैंने मिस्टेक किया, आप भी कर सकते हैं। Rolling radius of 600 mm develops attractive force of 18.5 kilonewton at a wheel slip of 12%. Traction force आपका गिवन है, this is gross traction force. Rolling radius of rear wheel 0.6 meter. Slip two wheel drive है, रियर व्हील की सब बात हो रही है, सारा कॉन्सेप्ट आपको मैच करेगा। इंजन स्पीड आपका गिवन है 2400 आरपीएम, इंजन की स्पीड गिवन है, and the transmission ratio from the engine to rear wheel is 120:1। Transmission ratio मतलब टर्क, इंजन में अवेलेबल टॉर्क का 120 टाइम्स बढ़ेगा तो स्पीड क्या होगी, 120 टाइम्स ड्रॉप होगा। इसका पता चल गया आपका कि भाई रियर एक्सल की स्पीड कितनी होगी, इंजन की स्पीड अगर इतनी है तो रियर एक्सल की स्पीड क्या हो जाएगी, 120 टाइम से रिड्यूस हो जाएगा। तो friend this is rear wheel की आरपीएम निकल गई। रियर व्हील एक्सल के साथ रिजिडली अटैच्ड होते हैं, तो इंजन के स्पीड में ट्रांसमिशन रेशियो से डिवाइड कर देंगे तो ये 20 आरपीएम आपका रियर एक्सल और रियर व्हील की स्पीड निकल के आ जाएगी। देखिएगा जब रियर व्हील की स्पीड आपके पास निकल के आ गई तो इसको आप रेडियन पर सेकेंड में चेंज कर सकते हैं। तो 2 पाई एन अपॉन 60 से मल्टीप्लाई कर देंगे और रोलिंग रेडियस रियर व्हील की गिवन है, तो फ्रेंड थियोरेटिकल ट्रेवल स्पीड निकल जाएगी रियर व्हील की, ऐसे वाला ट्रांसलेशनल ये है। अब देखिए आपको पकड़ में आ जाएगा कि इतना मैं डेसिमल के बाद क्यू डिजिट लिया हूं। रीजन क्या था कि पहले मैंने इसको 600 मीटर ले लिया था, बाद में देखा कि भाई 1000 टाइम्स आंसर आ रहा है, यहां तक मैंने लिया था, तो यहां तक ये, ये लिया था, तो इसलिए आप ध्यान रखिएगा। तो ये आ गया हमारा friend slip 1 minus actual travel speed of rear wheel, theoretical travel speed of rear wheel. Slip given है, वीटीआर आपका गिवन है, वीआर निकल के आ जाएगा, VAR actual travel speed of rear wheel, और वही हमारा फ्रंट व्हील का भी होगा, इतना मीटर पर सेकेंड। ओके, जब एक्चुअल स्पीड निकल के आ गई, वही चाहिए था ना हमें, क्योंकि हमें फाइनली क्या निकालना है, the drawbar power develop by the tractor will be kilonewton में। ड्रॉबर पावर निकालना है भाई, ड्रॉबर पावर निकालना है ना, ये हमारा रियर व्हील है। ओके, रियर व्हील का सेंटर है ये, यहां पर लगे हुए हैं क्या, हिच पॉइंट से ये आपका ड्राफ्ट, पी बोलो, एच बोलो, पुल बोलो, हॉरिजॉन्टल पुल बोलो, ड्राफ्ट बोलो। ओके, और वेलोसिटी इसकी निकल के आ गई, actual velocity of rear wheel.
तो दोस्तों ड्रॉबर पावर क्या होती है? Draft into actual travel speed. तो इसीलिए मैंने एक्चुअल ट्रेवल स्पीड निकाला और ड्राफ्ट से मल्टीप्लाई कर दिया। ड्राफ्ट आपका 16.75 है। ड्राफ्ट की कैलकुलेशन देखिए। In the problem gross traction force of 18.5 kilonewton is given. Problem बोल रहा है develops a tractive force of wheel, जो आपका जो है ना रियर व्हील 18.5 किलोन्यूटन का जो है ना ट्रैक्टिव फोर्स डेवलप कर रहा है। क्वेश्चन में टाउट फोर्स भी दिया हुआ है। If the tractor experiences a motion resistant of resistance of 1.75 kilonewton, 1.75 kilonewton का जो है ना ट्रैक्टर को मोशन रेसिस्टेंस मिल रहा है, तो टाउट फोर्स आपका 1.75 किलोन्यूटन हो गया। टोटल जो है ना ट्रैक्शन फोर्स कितना डेवलप हुआ, इतना, और इतना मोशन रेसिस्टेंस हुआ। Motion resistance is directed opposite to the direction of motion. It provides resistance to the tractor and this is useful to draw a pull, and it is created by a traction device while interacting with soil. जैसे व्हील सॉइल के कांटेक्ट में आता है तो ये, तो ये in the direction of travel होती है। ये सॉइल ने इसको धक्का दिया आगे की तरफ जाने के लिए और पूरे ट्रैक्टर पर इतनी की रेसिस्टेंस आ रही है सॉइल के द्वारा। तो दोस्तों क्या हो जाएगा, दिस माइनस दिस, यही आपके लिए बचेगा जो इंप्लीमेंट को लेकर जाएगा। तो दिस इज ड्राफ्ट और पुल। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, दिस इज ड्राफ्ट और पुल। ये वाला वैल्यू आपका ड्राफ्ट और हॉरिजॉन्टल पुल है। तो ड्राफ्ट निकल गया और फिर एक्चुअल ट्रेवल स्पीड निकल गया ट्रैक्टर का। तो draft into actual travel speed is drawbar power. तो ड्रॉबर पावर की कैलकुलेशन बेस्ट क्वेश्चन, 2 मार्क्स। हमारे स्टूडेंट तो हवा में उड़ा देंगे इसको, क्योंकि वो, वो जो है ना टच नहीं करते हैं, वो कॉन्सेप्ट से मारते हैं चीजों को, उन्हें सब कुछ पता है। ट-, टच का मतलब क्या होता है, ई है दिया तो क्या होगा, ऐसा रहता है तो क्या होता है। लगाओ hit and trial, hit and trial वाला मार्क्स भी आएगा, पता ही नहीं चलेगा कितना आने वाला है। 18.52 किलोवाट, क्या आंसर 18 टू 21 फॉल कर रहा है, मतलब सही है। दोस्तों एक और यहां पर पॉइंट है कि सर यहां पर टू व्हील ड्राइव ट्रैक्टर है, it means the given traction force is developed by rear wheel only, but here motion resistance of tractor means चारों व्हील का गिवन है। ट्रैक्टर पर जो मोशन रेसिस्टेंस है चारों व्हील का है वो।
और ये ट्रैक्शन फोर्स केवल रियर व्हील का ही है, मतलब रियर व्हील के द्वारा डेवलप है। तो कैसे कर दिए, सब्सट्रैक्ट कर दिए? अरे बाबा, टू व्हील ड्राइव ट्रैक्टर है ना, तो रियर व्हील ही खुद की दोनों रियर व्हील्स की मोशन रेसिस्टेंस को ओवरकम करेगा। रियर व्हील पर जो डेवलप जो ट्रैक्शन फोर्स है वो खुद पर मोशन रेसिस्टेंस को जो ना ओवरकम करेगा, और आगे वाले को भी यही धक्का दे रहा है, आगे वाले का भी यही करेगा। तो अपने पास बचा कितना, चारों व्हील में से जो यानी कि पूरी ट्रैक्टर पर जो रोलिंग रेसिस्टेंस, अ, या मोशन रेसिस्टेंस फोर्स लग रहा है, जो ट्रेवल डायरेक्शन के अपोजिट डायरेक्शन में है, मोशन को रेसिस्ट कर रहा है, उस सबको ओवरकम करने के बाद जो बचेगा वो खींचने के काम में आएगा। तो कंफ्यूजन की कोई जगह ही नहीं है। ये नहीं कि चार से, अ, दो से डिवाइड कर दिए, दो फ्रंट वाला हटा दिए और दो रियर वाले को ही रख दिए। फर्जी कॉन्सेप्ट से लर्न करो। <clears throat> Next problem, a two wheel drive tractor weighing 18 kilonewton has a wheel base 1.8 metre. Weight हमारा, फटाफट डेटा लिखते चले जाओ। व्हील बेस L2, इस सेंटर से इस सेंटर के बीच का distance L2 wheel base. Its center of gravity is located 600 mm ahead of the rear axle center. यहाँ से रियर एक्सल का जो सेंटर है, यहाँ से ये L1, वो भी आपका गिवन है 0.6। तुरंत जो ना एमएम देखो मीटर में कन्वर्ट कर दो, डायरेक्ट ना रखना, धोखा हो जाएगा कभी-कभी, ध्यान नहीं रहेगा और पूरे के पूरे 600 यूज कर लेंगे आप। तो एमएम को जो है ना मीटर में ही पुट करके यहाँ पर लिखा करो जब भी आप प्रॉब्लम करो, तो डेटा को जब आप कलेक्ट करते हो। अंडर स्टैटिक कंडीशन, मतलब नहीं चल रहा था, ट्रैक्टर रेस्ट में था, ऑन अ लेवल ग्राउंड, ये कहानी था उसके। Weight L1 L2। When this tractor is used to pull a disc plow hitches at a height of 390 mm from the ground, YN given है, हिच पॉइंट की जो है ना ग्राउंड से हाइट गिवन है YN 0.39। The draft observed is 6 kilonewton. Draft कितना है? 6 kilonewton. Draft means horizontal component of the pull. Pull और पुल के बारे में और भी कुछ नहीं कि इंक्लाइन दिया हुआ है, एंगल दिया हुआ है, तो यही हमारा पुल ही है और यही हमारा ड्राफ्ट है। But in general pull incline हो सकता है from the direction of travel, but उसके जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वही ड्राफ्ट कहलाता है। लेकिन यहाँ पर पुल और ड्राफ्ट, पुल इसी डायरेक्शन में, मतलब पूरी की पूरी कंपोनेंट ड्राफ्ट को दे देगा, ड्राफ्ट के नाम से जाना जाएगा। तो ड्राफ्ट हमारा दोस्तों 6 किलोन्यूटन गिवन है। The change in reaction on rear wheels of the tractor due to pull in kilonewton is, static condition में रियर व्हील पर कितना जो है रिएक्शन आ रही थी, और जब मोशन में आया तो मोशन में आने से क्या नया चेंजिंग होती है, ये पुल जो है ना अपना इफेक्ट देना चालू कर देता है, ये एक्ट करना चालू कर देता है, because this is created by pulling of disc plough. जब रेस्ट में होगा तो कुछ खींच ही नहीं रहे हैं, जब मोशन में आएँगे तब ये डिस्क प्लाउ जो सॉइल के अंदर इंसर्टेड है, सॉइल को कट, इन्वर्ट और थ्रो करने में और अदर मोशन रेसिस्टेंसेस जो पैरासिटिक फोर्सेज है टीलेज ऑपरेशन में, उसको ओवरकम करने के लिए फोर्स की रिक्वायरमेंट होती है, लगना चालू हो जाएगा क्योंकि कटिंग ऑपरेशन स्टार्ट हो जाएगी। सारे प्लाउइंग के जो ना नेसेसरी एंड अननेसेसरी जो रिएक्शन फ्रिक्शन है वो सब लगना चालू हो जाएगा, तब जाकर ये पुल अपना इफेक्ट देता है। रेस्ट में इसका कोई वैल्यू नहीं, जीरो। और जब वो डायनेमिक कंडीशन में आया, मोशन कंडीशन में आया, ये पुल कंसीडर किया जाएगा। क्वेश्चन पूछ रहा है जब मोशन में आया तो यहां पर चेंज कितना हो गया, रिएक्शन में चेंज। तो क्यों ना हम स्टैटिक कंडीशन में रियर व्हील पर कितनी रिएक्शन होती है वो लिख लेते हैं और डायनेमिक कंडीशन में कितनी होती है, दोनों का डिफरेंस हमसे पूछा जा रहा है। Rear wheel reaction in the rest condition, rest condition में देखो रियर व्हील पर सॉइल रिएक्शन स्टैटिक कंडीशन में कितना होता है, वो this is the value W L two minus L one upon L two. Rear wheel reaction in dynamic condition R R D, reaction on rear wheel in dynamic condition. Okay, अगर पुल इंक्लाइंड होता तो ये वैल्यू छोड़ देता और ये हमारा वेट ट्रांसफर है, इतनी होती है वैल्यू। दोनों का डिफरेंस अगर लेंगे तो केवल इतना ही आएगा, this is the difference. उसमें भी अल्फा जीरो है, मतलब पुल हमारा हॉरिजॉन्टल लग रहा है, तो ये वाला दोनों टर्म खत्म हो जाएगा, ये पी इतना ही आपका वैल्यू है, यही आंसर है। टाइम भी नहीं लगा, मिनट भी आपका नहीं लगा है, और टू मार्क्स जो इस साल अपीयर होंगे स्टूडेंट उनको मिले होंगे। आंसर कितना आया? 1.3 एग्जैक्ट किलोन्यूटन, ऑप्शन में है। हम सीक्वेंस से चल रहा है, देख रहे हैं ना, 20, 19, 19 में 6 नंबर का आया था, 18, 17, हर साल आएंगे, चिंता ना करना, फेरी का नंबर देके जाएगा, ये इंपॉर्टेंट है। और रटा लगा कर सोचे कि सब जि-, पिछले ईयर के जितने सारे क्वेश्चन हैं उन सबको रटा लगाकर और ट्रैक्शन की प्रॉब्लम करने बैठते हैं, कोई गारंटी नहीं है। रटाफिकेशन will produce 2 marks from the traction theory. थोड़ा ट्विस्ट होगा, मार्क्स भी ट्विस्ट हो जाएंगे, 2 से 0 बन जाएगा। समय खा-, किल करेगा वो अलग, आपको कहेगा रट्टा तो लगाया है, बनना तो चाहिए।
कॉन्सेप्ट लर्न करो, अपने आप सब फिल्टर हो जाएगा, यूजलेस यूजफुल डेटा फिल्टर हो जाएगा, क्या करना है वो सब क्लियर हो जाएगा। A tractor of 19.5 kilonewton weight and 1.8 meter wheelbase has 70% static when the weight on the rear axle. Tractor की weight W, wheelbase 1.8, 70% static weight on the rear axle. भाई 19.5 का 70% रियर एक्सल पर आ रहा है। स्टैटिक वेट जब मोशन में नहीं था तब की बात हो रही है, रियर एक्सल पर आ रही है। और रियर एक्सल पर जो वेट आती है जिसे उसे हम लोग क्या बोलते हैं स्टैटिक कंडीशन में आर आर एस। जितनी वेट आएगी उतना ही सॉइल उस वेट को सपोर्ट करने के लिए व्हील पर रिएक्शन प्रोवाइड करेगा। और वो ये जानते हैं आपको, अभी जस्ट इसका यूज भी किया था मैंने, ये वैल्यू आपका गिवन है। It pulls 8 kilonewton drawbar load parallel to the ground through a hitch point located 450 mm above the ground. YN आपका दिया हुआ 0.45 metre. 8 kilonewton drawbar load parallel to the ground, यानी कि ये इस बार पुल जो है ना हॉरिजॉन्टल है ग्राउंड के पैरेलल, तो यही हमारा draft pull H 8 kilonewton, alpha 0। The dynamic weight on the rear axle of the tractor under operating condition in kilonewton will be dynamic weight when tractor starts its operation with an implement. अब ये P, P जो है ना इसमें अपीयर हो जाएगा। देखो P जब अपीयर होता है तो इस तरह बन जाता है डायनामिक वाली कंडीशन में, P sin alpha और ये वेट ट्रांसफर फ्रंट से रियर पर आती है, ये वाली वेट ट्रांसफर है। अल्फा जीरो होने की वजह से ये सब जीरो ये खत्म हो जाएगा और इसकी वैल्यू अभी जस्ट ये कैलकुलेट किए हैं। इसमें जो है ना आपको क्या करना, P Y N upon L two जोड़ना है। पी आपका गिवन है, ओके, ये हमारा पी है, वाई एन और एल टू गिवन है 15.65। गेट का आंसर क्या है आपका, ऑफिशियल आंसर है 15 टू 17, फॉल कर रहा है रेंज में। और tractor pulls 8 kilonewton drawbar load, कितना जल्दी जल्दी हो रहा है, एक बार थियरी डिटेल से पढ़ा, स्लोली स्लोली रट्टा रट्टा लगा के, और जब मेन जब युद्ध करने की बारी आई प्रॉब्लम सॉल्व करने की, तो झटके में हो रही है। एक तो आपकी जो है ना गुड वे है प्रिपरेशन की, पढ़ने की, उसकी वजह से स्पीड बढ़ा, और दूसरा ये टेक्नोलॉजी की वजह से।
इसकी वजह से मैं इतना क्लियर स्टैंडर्ड फॉर्मेट में फॉन्ट हमारा स्टैंडर्डाइज है, उसमें आपको मैं शो करा रहा हूं। Everything is very clear from concept to supporting tools, और मैं भी उतना ही sound. A tractor pulls 8 kilonewton drawbar load against 4 kilonewton rolling resistance. Drawbar load, friend, आपका वो पुल है, वो नेट पुल, ड्रॉबार लोड, ड्रॉबार कितना लोड लेके चल रहा है, वही ड्राफ्ट है उसका, वही उसका जो है ना नेट पुल है, एच है हमारा। Against 4 kilonewton rolling resistance, motion resistance 4 kilonewton, 8 kilonewton drawbar load, 4 kilonewton rolling resistance, A by traction के द्वारा कितना ट्रैक्टिव फोर्स डेवलप किया गया होगा, 12 किलो न्यूटन। बुद्धि लगाओ, 8 चला गया लोड को खींचने में, 4 जो है ना ट्रैक्टर पर जो रोलिंग रेसिस्टेंस लग रहे हैं उनको ओवरकम करने में, तो ग्रॉस ट्रैक्शन फोर्स आपका एफ निकल के आ गया 12 किलो न्यूटन। फॉर्मूला में भी क्या होता है, net traction force is equal to gross traction force minus taut force और रोलिंग रेसिस्टेंस और मोशन रेसिस्टेंस, टाउट फोर्स का ही नाम है, 12 किलो न्यूटन। क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है क्या, if the tractor develops 57% tractive efficiency, the slip experienced by the tractor in the percentage will be, 1 mark का क्वेश्चन है, 17 का ही है, देख लो यहां भी मैक्सिमम 6 नंबर गया था, 2 तो मिनिमम है, 3 भी है, 4 भी मिलेंगे। ट्रैक्टिव एफिशिएंसी इसमें इन्वॉल्व है प्रॉब्लम में। ट्रैक्टिव एफिशिएंसी क्या होता है हमें बताने की जरूरत नहीं है कि मैं डायरेक्ट इसको बता रहा हूं, ये आता ये है क्या वो पूरा डिटेल से समझाया, 15 बिना तो यही समझाया था मैं पूरी ग्राफ के साथ। Output power, axle power, output power, net pull into travel speed, axle power, axle पर अवेलेबल टॉर्क इंटू ओमेगा, और एक्सल पर अवेलेबल टॉर्क को हमने gross traction force into R, ये प्रूव करके रखा हुआ है मैंने पिछले 4 सेशन में किए क्या थे। ये आर आर कटा, ये वीटी हमारा आर ओमेगा भी जस्ट देखे थे ना, तो यहाँ से जो ना ओमेगा की जगह पर वीटी अपना खत्म, ये आया एच अपन और ये वी अपन वीटी this friend यही पर रोक लो, रट्टा लगाएंगे कि ट्रैक्शन एफिशिएंसी को अब कैसे यूज करूं, यहां से लेकर यहां तक ट्रैक्शन एफिशिएंसी को रट्टा लगाओ, यहां से लेकर यहां तक रट्टा नहीं, समझो होता क्या है। Traction device wheel is called traction device because it creates traction force, pulling force by interacting with a soil. यहां पर टॉर्क आया और यहां हमें मिला F, okay. इसमें से भी टी एफ हमारा निकल गया, तो नेट कितना मिला, H, net traction force. This is output and this is input, omega के साथ, और ये जा किधर रहा है, वीए के साथ। टॉर्क जो है ना एक्सल पर भेजा गया, समझाया था फिर भी एक बार कर दे रहा हूँ। टॉर्क जो है ना हमारे एक्सल पर आया, ओमेगा से एक्सल रोटेट हो रही है, और ये है हमारा यहाँ वाला जो आइटम है ये ट्रैक्शन डिवाइस है, दोनों व्हील एंड सॉइल का कॉम्बिनेशन। तो इस, इसके रेफरेंस में ये इनपुट हो गया और मिला क्या आपको, net pull with velocity VA, output H into VA power में, इनपुट टाउ इंटू ओमेगा। खत्म बात। ऐसे ही करके बोले थे ना याद करने के लिए, tau, T into omega. T क्या बोले थे, gross traction force into R, prove करके दिखाया था आपको। और ओमेगा क्या है, थ्योरेटिकल अपॉन आर. खत्म। ये रिलेशन देखो, वी अपॉन वी टी, ये तो सब ऑटोमेटिक अरेंज है, रटने की कोई जरूरत नहीं है। हमें अभी यही चाहिए, because we have information about H and F in this problem. H भी पता है, एफ भी पता है, तो H F one minus S और इंटू ये एंड ट्रैक्शन एफिशिएंसी ये पता है, तो इस वाले रिलेशन को लेकर आ जाओ। कौन इसमें यूज होगा पता नहीं था, हम ट्रैक्शन एफिशिएंसी की डेफिनेशन यहां पर लिख दिए, फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड, ओके। और फिर फ्रेंड इस वाले को लेकर आया क्योंकि इसके रिगार्डिंग टोटल डेटा दिया, ट्रैक्शन एफिशिएंसी गिवन है, एच गिवन है, एफ गिवन है, एस आपसे पूछ रहा है, ट्रैक्शन एफिशिएंसी गिवन है, एच गिवन है, एफ हमने कैलकुलेट कर लिया था इजीली, एस की वैल्यू निकल के आ गया 14.5। गेट का आंसर जरा चेक करते हैं, 14 टू 15 इसमें फॉल कर रहा है, मतलब सही है। फ्रेंड ये हमारा प्रॉब्लम हो गया। और भी हम लोग प्रॉब्लम करेंगे तो पहले थियरी पढ़ लेते हैं, तो फिर से जो है ना हमारा प्रॉब्लम पार्ट 2 चलेगा, 3 चलेगा, और सारे प्रीवियस ईयर के प्रॉब्लम को यहाँ डिस्कस करूंगा। तो आप क्या करेंगे, आप इसको रिवाइज करके हमेशा के लिए अपने माइंड में रखिएगा, आपका काम इतना ही है। सो फ्रेंड्स, इस लाइव सेशन को यही एंड करते हैं। I hope आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। मन लगा पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, सही तरीके से पढ़िए, तभी जाकर जीवन में कुछ कर पाएंगे, नहीं तो समय का केवल लॉस है। Okay, so we stop this session here. Thank you for watching this video. Good night friend.